नमस्कार दोस्तों मैं हुझे दिन पटेल और आप देख रहे हमारी और आपकी यूट्यूब चैनल ओनलाइन ट्रिक्स नौफर्ज दोस्तों हम कभी न कभी वाट्सेफ के अंदर किसी का स्टेटस देखते हैं और हमें वो पसन आ जाता है स्टेटस देखने के बाद हमें उससे मांगना पता है मगर दोस्तों मैं आपको यह ट्रिक बताने वाला हूँ जो भी आप वाट्सेफ स्टेटस देखे होगे और आपने गैलरी में सेव हो जाएगा बिना कोई एप्लिकेशन डाउलोड की है यह ट्रिक काफी अमेजिंग है दुस्तों और काफी लोगों पता भी होगी मगर जिन को पता नहीं है उट के लिए यह तो दोस्तों हम लोग जीतने वाट्सेफ स्टेटस देखते हैं वो आटमेडिकली हमारे galerे में सेव होता है तो हमने जैसे मानलो यहाँ पर status को देख लिया है, कोई video देख लिया है, कोई photo देख लिया है, तो automatically save कहाँ पर होती है, मैं आपको दिखारा चाहोगा, तो दोस्तों आपको करना किया है, आपको simple अपने file manager में अंदर जाना है, my files के अंदर, तो यहाँ पर हम लोग आपे file manager को open करेंगे, यहाँ पर आप media पर जाएंगे, media पर जाने के बाएड, आपको यहाँ पर dot com whatsapp पे click करना होगा, आप देख सकते com.whatsapp, यहाँ पर इस folder को open करना है, यहाँ पर आपको एक whatsapp का folder मिल जाता है, उसके उपर जैसे आप click करेंगे, तो नीचे आपको मिलेगा एक media option, आप जिएसे media पर click करेंगे, तो यहाँ पर आपको मिलेगा status का एक folder, आप देख सकते हैं, जीतने भी आपने status देखेंगे, और automatically यहाँ पर save हो जाते हैं, आप उसको directly यहाँ से send कर सकते हैं, उसको कोई और folder में transfer करना चाते हैं, तो directly transfer भी कर सकते हैं, तो लुस्तों यहाँ पर आपको एक settings करनी है, settings में जाके आपको show media file को on कर लेना है, तो यहाँ पर आप देख सकते है, show hidden files को आपको यहाँ पर off होगा, उसको on कर लेना है, उसके बाद आपको यहाँ पर status का folder देख जाएगा, तो दोस्तों आपको ए trick कैसे लगी, आप हमें comment किरके फनिमा दरूम